दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है the science hub में। आप लोग देख रहे हैं साइंस की स्पेशल सीरीज। यह सीरीज 35 नंबर की है। अब तक 34 सीरीज कंप्लीट हो चुकी है। ये इंपॉर्टेंट है supertet, PGT, TGT या टेट किसी भी स्टेट का हो, और railway group D, NTPC mains अर्थात cbt2, जितने भी एग्जाम होते हैं जिसमें साइंस आती है, सीरीज सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। यह सीरीज एनसीईआरटी बेस्ड है। आइए अब स्टार्ट करते हैं 876 नंबर से। निम्नलिखित में से वे एकमात्र पादप कोशिकाएं कौन सी हैं जो बिना न्यूक्ली या न्यूक्लियाई हैं? तो इसका जो आंसर करेक्ट हो जाएगा दोस्तों सी नंबर हो जाएगा, वाहिनी कोशिकाएं। कौन सी? वाहिनी कोशिकाएं एकमात्र पादप कोशिकाएं हैं जो बिना न्यूक्ली या न्यूक्लियाई होती हैं। अर्थात यहाँ पर कहने का मतलब है पादप का in the sense of plant से है, और जो हरे पेड़ पौधे होते हैं उनमें प्रकाश संश्लेषण की क्रियाएं होती हैं, और इन्हीं में क्या होता है, वाहिनी कोशिकाएं पाई जाती हैं और उनमें किसी भी टाइप्स का कोई भी न्यूक्लियाई उपस्थित नहीं होता है। अब देखें क्वेश्चन नंबर 877, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम रक्त का थक्का बनने में सहायता करता है? तो कौन सा होता है? वह होता है ट्रिप, ट्रिप्टेस। कौन सा होता है? ट्रिप्टेस एंजाइम होता है जो रक्त का थक्का बनने में सहायता करता है। किसमें सहायता करता है? रक्त के थक्का बनने में सहायता करता है। जब किसी व्यक्ति को चोट लग जाए और रक्त लगातार बहता रहे और कुछ समय बाद वही रक्त रुक जाए तो आप बता सकते हैं विटामिन के के कारण होता है। किसके कारण? अगर किसी व्यक्ति के शरीर में विटामिन के की मात्रा संतुलित रूप से उपस्थित है तो अगर उसको छोटी-मोटी सी चोट लगती है तो ऑटोमेटिक रक्त रुकना, बहना रुक जाएगा और रक्त का थक्का जम जाएगा। इतना आप लोग क्लियर है दोस्तों। अब बात करते हैं रक्त की। तो रक्त में रक्त रेड क्यों होता है? हीमोग्लोबिन की वजह से रक्त जो होता है रेड, इसमें आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लाज्मा या प्लेटलेट्स भी उपस्थित होते हैं। अब देखें क्वेश्चन नंबर 878, निम्नलिखित में से बेमेल कौन सा है? अर्थात जिसका क्या है, जो मेल है ऑप्शन है वह क्लियर ना हो, रॉन्ग हो, अर्थात गलत हो। जैसे वार्म्स, वार्म्स क्या सही है? ट्रोजन हॉर्स सही है, वायरस सही है। जो जावा क्लाइंट्स है यह बेमेल है। क्या है जावा क्लाइंट्स? क्या है? यह बेमेल है। और बाकी तीन चीज़ें ए बी सी वो करेक्ट है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर देखेंगे 879, 879, जबड़े नहीं होते हैं। जबड़े किसमें नहीं होते हैं?
तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, प्रोटोकॉर्ड जो होते हैं, प्रोटोकॉर्डेट, उनमें जबड़े नहीं पाए जाते हैं। बाकी आप पक्षियों में जबड़े देख सकते हो, सरीसृप आप मगरमच्छ देख सकते हैं, सांप देख सकते हैं, इनमें जबड़ा पाया जाता। मछलियों में भी जबड़ा पाया जाता, मनुष्यों में भी जबड़ा पाया जाता। जो प्रोटोकॉर्डेट के अंतर्गत आते उनमें क्या होता, उनमें जबड़े नहीं पाए जाते। और कॉर्डेटा नॉन कॉर्डेटा की बात करें तो कॉर्डेटा के अंतर्गत वो सारे जीव जंतु आते हैं जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, उनको कॉर्डेटा, कॉर्डेटा इंग्लिश में कहते हैं, हिंदी में उसे कशेरुकी कहते हैं। और ऐसे जंतु जिनमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती वह नॉन कॉर्डेटा की कैटेगरी में आते हैं, उनको हिंदी में अकशेरुकु कशेरुकी कहते हैं। अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 880, कौन सा देखेंगे? 880। मुख्य विशेषताओं के निम्न समूह में कौन सा समूह मात्र स्तनधारियों को चित्रित नहीं करता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह डी नंबर हो जाएगा, नियत तापी चार कक्षी वाला हृदय और गर्भ झिल्ली का अस्तित्व। बाकी आप ए नंबर देख सकते हैं, स्तन ग्रंथियां, त्वचा पर बाल और तनपुट जिसको डायफ्राम कहते हैं, अस्तित्व, सब कुछ होता है। क्या होता है? स्तन ग्रंथियां भी होती है, त्वचा पर बाल भी होते हैं, डायफ्राम भी होता है। बी नंबर देखो, श्वेत ग्रंथियां जिसको पसीने वाली ग्रंथि कहते हैं, त्वचा पर बाल होते हैं, द्विबांधितियों का अस्तित्व भी होता है। सी नंबर स्तन ग्रंथियां उपस्थित होती, श्वेत ग्रंथियां जिनको पसीना कहते हैं, तनपुट और डायाफ्राम भी उपस्थित होता। बट जो डी नंबर है यह क्या है? यह स्तनधारियों को चित्रित नहीं करता। नियत तापी, चार कक्षों वाला हृदय और गर्भ झिल्ली का अस्तित्व। मैं आपको बता दूं जो जंतु होते हैं लगभग कुछ आ, कुछ एक को छोड़कर जो अपवाद के रूप में हो, स्पेशली आप मनुष्य से लें, मनुष्य का शरीर कैसा होता है, उसके शरीर का तापमान निश्चित होता है। सर्दियों में भी थर्टी सेवन सेल्सियस रहेगा, गर्मियों में भी थर्टी सेवन रहेगा, थर्टी सेवन सेल्सियस रहेगा, अर्थात सैंतीस ही उसका टेम्परेचर रहता। उसके शरीर का कभी टेम्परेचर अप डाउन नहीं होता। अप डाउन जब होता है तो स्वास्थ्य गड़बड़ होता है, फीवर होता है या और कोई भी समस्या हो सकती है। तो इसका आंसर डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नियत तापी चार कक्षों वाला हृदय और गर्भ झिल्ली का अस्तित्व मुख्य विशेषताओं में स्तनधारियों को चित्रित नहीं करता है। अब क्वेश्चन नंबर देखेंगे आठ सौ इक्यासी। एक चींटी किसके अस्तित्व के कारण हर दिशा में वस्तुओं को देख सकती है? जो चींटी होती है वो क्या होती है? ऑल डायरेक्शन में, सभी दिशाओं में आराम से वह देख पाती है। अब ये बताना किस कारण देख पाती है, तो इसका आंसर डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, संयुक्त आंखें। जो कंपाउंड आईज होती है उसी के कारण चींटी क्या होती है, सभी दिशाओं में वस्तुओं को भली भांति देख पाती। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि चींटी जो है सभी डायरेक्शन में कैसे देख लेती, तो आप कह सकते हो उसमें संयुक्त आंखें या इंग्लिश में इसको कंपाउंड आइज कहते उपस्थित होती, जिसके कारण चींटी आराम से देख पाती है।
क्वेश्चन देखेंगे आठ सौ बयासी, डायबिटीज मेलिटस से ग्रस्त आदमी बार बार जल पीता है क्योंकि उसे निकालना होता है रुधिर से अतिरिक्त। क्या निकालना होता है रुधिर से अतिरिक्त? तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, ग्लूकोज। शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज निकालने के लिए डायबिटीज मेलिटस, मधुमेह या चीनिया रोग से पीड़ित व्यक्ति बार बार जल पीता है। इसकी पहचान कैसे बता दें? किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ है तो उसे इंसुलिन वगैरह इंजेक्शन दिए जाते हैं, बट इसके लक्षण क्या होते हैं? लक्षण क्या होते हैं? जो टॉयलेट होती है उसे कहीं डाला जाए फर्श या ज़मीन पर तो उसमें चींटियाँ या चींटे लगने लगते हैं। तो यह चीज़ प्रदर्शित होती है, एक भौतिक लक्षण है जिससे यह पता चलता है कि इस व्यक्ति को क्या है, डायबिटीज़ है, जिसको हिंदी में मधुमेह रोग भी कहा जाता है। और दोस्तों इसको कैसे ख़त्म किया जा सकता है? आप मेडिसिन के साथ साथ एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, उससे इस पर कवर या कंट्रोल किया जा सकता है। अब देखेंगे आठ सौ तिरासी नंबर, शब्द जीवमंडल से आशय है। जीवमंडल से मतलब क्या होता है, इस शब्द का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है पृथ्वी के गिर्द मृदा, जल और इर्द गिर्द जिसको बोलते हैं जल और वायु का क्षेत्र जो वनस्पति जात तथा प्राणी जात का समर्थन करने में सक्षम हो। देखो जीव से आप समझो, जीव मीन्स होता है वह स्थान, वह जगह जहाँ पर पेड़ पौधे और जानवर निवास करते हों, वह जीव या जीव मंडल कहलाता है। जीव को इंग्लिश में क्या कहते हैं? बायो कहते हैं, और जीव विज्ञान को बायोलॉजी कहते हैं। और जीव विज्ञान के अंतर्गत हम लोग पेड़ पौधे और जानवरों का अध्ययन करते हैं, इसी को जीव विज्ञान कहते हैं। इसमें जंतु विज्ञान का अध्ययन करते हैं, जिसको इंग्लिश में जूलॉजी कहते हैं, उसमें सिर्फ और सिर्फ जानवरों का अध्ययन करते हैं। फिर एक होता वनस्पति विज्ञान, जिसको इंग्लिश में बॉटनी कहते हैं, इसके अंतर्गत सिर्फ और सिर्फ पेड़ पौधों का अध्ययन किया जाता है। तो आप लोग समझ पा रहे होंगे जीवमंडल का आशय है कि जो इस जगत में, इस मंडल में जो क्षेत्र है वायु का, उसमें जो पेड़ पौधे निवास करते हैं, अन्य जंतु निवास करते हैं, प्राणी जाति निवास करते हैं, जो इसको पूरे को मेंटेन करें, संतुलित करें हैं, इन सभी को मिलाकर जीवमंडल कहते हैं। इसका करेक्ट आंसर बी नंबर है। पृथ्वी के इर्द गिर्द मृदा, जल और वायु का क्षेत्र जो वनस्पति जात तथा प्राणी जात का समर्थन करने में सक्षम है, उसे क्या कहते हैं हम लोग? जैसा कि आपको बताया जीवमंडल कहते हैं। अब हम लोग देखें क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौरासी, कामला जिसको कि पीलिया कहते हैं कि लक्षण मुक्ता किसकी अव्यवस्था और अपक्रिया के कारण दिखाई देते हैं?
तो इसका कारण हो जाएगा सी नंबर यकृत। यकृत को लीवर कहते हैं। पीलिया के लक्षण मुख्यतः यकृत लीवर के अव्यवस्था और अपक्रिया के कारण होता है। यह वायरल डिजीज विषाणु जनित रोग है जो गंदे पानी पीने से होता है। क्या गंदा पानी पीने से कौन सा रोग होने की संभावना रहती है? पीलिया होने का। अब इसकी पहचान समझ लो, लक्षण समझ लो। भौतिक रूप से शरीर में इसके लक्षण क्या दिखाई पड़ते हैं? आंखों का पीला होना, जो काला भाग है वह पीला नहीं होता है, जो अगल बगल में सफ़ेद भाग है वह धीरे धीरे पीला होने लगता, नाखूनों का पीले होने लगता है और टॉयलेट जो है वो भी येलो खूब निकलने लगती है। तो ये सारे के सारे लक्षण किसके हैं? पीलिया रोग के लक्षण हैं। और ये इस लक्षण मुख्यतः किससे? यकृत की, जब यकृत में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती है तब पीलिया की संभावना रहती है। अगर आपसे कोई पूछे पीलिया होता कैसे है, तो ये वायरल डिजीज़ है और ये गंदा पानी वगैरह पीने से क्या है, ये डिजीज़ होने की संभावना रहती है। अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ सौ पचासी। एक व्यक्ति की भूरी आंखें, नीली आंखें या काली आंखें, इनमें से किसमें विशेष रंजक की मौजूदगी के कारण होता है? कौन कौन सी आंखें? आंखें, काली आंखें, इनमें से नीली या काली आंखें किसके विशेष रंजक मौजूदगी के कारण होती हैं? तो काली आंखें किसके, ब्लू आइज किसकी हैं? नीली आंखें ऐश्वर्या राय की हैं, जो कि मिस वर्ल्ड रह चुकी हैं उन्नीस सौ चौरानवे में। उन्हीं के साथ उन्नीस सौ चौरानवे में मिस यूनिवर्स सुष्मिता सेन भी बनी थी। तो दोस्तों अब देखते हैं ये आंखें जो काली और नीली होती किसकी वजह से होती, वह होती हैं। इसका आंसर सी नंबर करेक्ट हो जाए आयरिस। आयरिस के कारण ही आंखों का रंग दोस्तों ब्लैक एंड ब्लू होता है। एक व्यक्ति की भूरी आंखें, नीली आंखें या काली आंखें आयरिस में एक विशेष रंजक की मौजूदगी के कारण होती हैं। आयरिस में एक ऐसा रंजक पाया जाता है, वर्णक पाया जाता है जो डिसाइड करता है कि आपकी ब्लैक आइज होंगी, ब्राउन होंगी या ब्लू आइज होंगी। और ब्लू आइज वालों की जो संख्या है वह बहुत कम होती है। अब हम लोग देखेंगे आठ सौ छियासी नंबर। आठ सौ छियासी देखिए, निम्न में से कौन सा वायु प्रदूषक का द्योतक है? वायु प्रदूषक का द्योतक अर्थात कौन वायु प्रदूषक का द्योतक होता है? तो द्योतक मीन्स होता संकेत कि अगर वायु प्रदूषण हो रहा तो हमें कैसे पता चलेगा। तो इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा लाइकन। लाइकन को शैक भी कहते हैं। यह वायु प्रदूषक का एक सूचक होता है, इंडिकेटर होता है, द्योतक होता है। लाइकन से लिटमस पेपर भी बनाए जाते हैं जो अम्ल और क्षार की पहचान करते हैं। अम्ल की जो पीएच वैल्यू होती है वह सात से कम होती है, सिक्स पॉइंट नाइन तक, और क्षार की वैल्यू सात से ऊपर होती अर्थात सात दशमलव एक से। अब बात आती कि सात क्या होता है। सात उदासीन, इंग्लिश में इसको न्यूट्रल कहते हैं।
अब जैसे शुद्ध वाटर ले लें, शुद्ध वाटर की बात कर रहे हैं, नल या तालाब या नहरों के समुद्र के पानी की बात नहीं कर रहे हैं। जो शुद्ध वाटर होता है, प्योर वाटर होता है, डिस्टल वाटर होता है, उसकी जो पीएच वैल्यू होती है वह सेवन होती है। अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ सौ सत्तासी, समुद्र में पादप कितनी गहराई तक प्रतिबंधित होते हैं? तो इसका आंसर है 200 एम। 200 एम का मतलब 200 मीटर की गहराई तक समुद्र में पादप प्रतिबंधित होते हैं, अर्थात ये यहाँ तक उग सकते हैं 200 मीटर तक। फिर इसके नीचे क्या है, वो दूसरी प्रजाति के होते हैं। पर जो अमूमन एक बात है, समुद्र में पादप 200 मीटर तक ही गहराई तक जा सकते हैं। अब देखेंगे हम लोग ट्रिपल एट क्वेश्चन आठ सौ अट्ठासी देखेंगे। अधिक ठंडे क्षेत्रों में रहने वाले जंतुओं का फर उनके किस काम आता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाए बी नंबर, वायु को फंसाकर उन्हें गर्म रखता है। सर्दियों में हम लोग स्वेटर पहनते हैं, पहले इनर शर्ट फिर स्वेटर, या लगभग दो से तीन कपड़े सर्दियों में पहनते हैं। क्यों पहनते हैं? जो हमारे शरीर की ऊष्मा है, गर्मी है, वह प्रतिबंधित हो जाए, रुक जाए, बाहर ना जा पाए। इसी कारण हम लोगों को क्या है, इसी कारण हम लोग सर्दियों में अपने आप को बचा पाते हैं। सेम प्रोसेस होता है जो बर्फीले एरिया के चाहे भालू हों या अदर जानवर हों, तो उनमें क्या फर, उनकी बॉडी में जो बाल हैं वह अधिक पाए जाते हैं, बड़े-बड़े पाए जाते हैं। बड़े-बड़े इसलिए पाए जाते हैं ताकि उनकी शरीर की ऊष्मा है, जो ऊर्जा है, वह बाहर ना निकले, उन बालों में फंस कर रह जाए और उनकी बॉडी गर्म रहे और उस बर्फ वाले एरिया में वह अपने आप को सुरक्षित रख सकें और अपना जीवन यापन कर सकें। इसका डिस्क्रिप्शन देखें। अधिक ठंडे क्षेत्रों में रहने वाले जंतुओं का फर उनके लिए वायु को फंसाकर उनके शरीर को गर्म रखता है। अब देखेंगे डबल एट नाइन आठ सौ नवासी ह्यूमस किसका एक प्रकार है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर। इसका आंसर क्या है? बी है, मृदा में क्षयमान जैव। मृदा में क्षयमान जैव को ह्यूमस कहा जाता है। अब आप लोग समझ ले जैव होता क्या है। जैव के अंतर्गत पेड़ पौधे और जंतु सभी आते हैं। जब ये मरते हैं, दफनाते हैं या कहीं पर मिट्टी में दब जाते हैं, धीरे धीरे जब ये मिट्टी में मिल जाते हैं तो ये ह्यूमस अर्थात एक नमी उत्पन्न करते हैं जो कि वातावरण में लाभदायक होते हैं। तो जैव क्या कहते हैं? क्षयमान जैव को ही ह्यूमस कहा जाता है। अब हम लोग क्वेश्चन देखेंगे 890 नंबर।
अभिबंधक जबड़ा किसकी एक विकृतिजन स्थिति है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर टेटनस। अभिबंधक जबड़ा टेटनस की एक विकृतिजन स्थिति। टेटनस होता कैसे? जब जंग लगी हुई कोई चीज़ लग जाए, जैसे तार लग जाए या इंजेक्शन कोई जंग लगा हो या कोई लोहे की चीज़ लग जाए, तो ब्लड में जाकर एक विभिन्न प्रकार की समस्या उत्पन्न कर देता है। जिससे क्या होता है, जबड़ा वो होता है अभिबंधक हो जाता है, जकड़ जाता है और विभिन्न प्रकार की दिक्कत होने लगती है। इसीलिए लगभग सिक्स छः महीने में या एक साल में एक बार टेटनस का टीका लगवाना चाहिए। अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ सौ इक्यानवे, निम्नलिखित में से किस उभयचर के जीवा नहीं होती है? ऐसा उभयचर जो जल स्तर दोनों में रहता हो बट उसमें जीव ना पाई जाती हो। उभयचर को इंग्लिश में एम्फीबियंस कहते हैं। वह इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर इक्थियोफिस। इक्थियोपस उभयचर में जो जीव होती है वह उपस्थित नहीं होती है। अब हम लोग क्वेश्चन देखेंगे आठ सौ बानवे, निम्नलिखित में से कौन सा अंग ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलता और रक्त को शुद्ध करता है? तो इसका काम एक ही है, फिल्ट्रेशन का कार्य कौन करता है? हम सभी लोग जानते हैं फिल्ट्रेशन का कार्य जो है वो वैसे तो देखा जाए तो किडनी करती है, बट यहाँ बात हो ग्लाइकोजन को ग्लो ग्लाइक ग्लूकोज में कौन बदलता है, तो वही यकृत होता है। कौन? लीवर। इसका आंसर ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। जो यकृत होता है वो ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है और रक्त को भी क्या करता है, शुद्ध करता है। अब देखें क्वेश्चन नंबर हम लोग आठ सौ तिरानवे, किसी नदी में मछलियों का ना होना किस बात का सूचक है? इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर निम्नीकरण का क्षेत्र। निम्नीकरण का क्षेत्र के कारण नदियों में मछलियां नहीं पाई जाती हैं। अब हम लोग क्वेश्चन देखेंगे आठ सौ चौरानवे, मिनामाटा रोग किसके कारण उत्पन्न हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर पारा। पारा को इंग्लिश में मरकरी कहते हैं। यही डॉक्टर अपने थर्मामीटर में इसका उपयोग भी करते हैं। जो मिनी माता या मिनी माटा जो रोग होता है वह पारा के कारण उत्पन्न होता है। उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल के यूनियन गैस कार्बाइड से मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण हजारों लोगों की जानें गई थी। सीसा युक्त पेट्रोल का उपयोग करने से वायु प्रदूषण होता है, यह मानव स्वास्थ्य के लिए खतरनाक है। मैं आपको बता दूं, जो दिल्ली है वह सबसे प्रदूषित राजधानी है। कौन सी? दिल्ली। सबसे अधिक प्रदूषण किसमें होता है? दिल्ली में दोस्तों होता है। क्वेश्चन देखेंगे आठ सौ पचानवे, कुछ सूक्ष्म जीवों की सहायता से वायुमंडल में पोषक तत्वों का पुनःचक्रण होता है, इन सूक्ष्म जीवों को क्या कहते हैं? इसका आंसर हो जाएगा अपघटक। इंग्लिश में इनको डीकम्पोजर कहते हैं कि सहायता से वायुमंडल में पोषक तत्वों का पुनःचक्रण होता है। एग्जाम्पल आप समझ लो, जैसे कोई पेड़ गिर जाए, कोई लकड़ी गिर जाए या कोई जानवर मर जाए, तो आप देखते होंगे कि कुछ समय पे धीरे धीरे मिट्टी में मिलने लगते हैं। तो कौन होते हैं इनको जो मिट्टी में मिला रहे होते हैं? वह अपघटक होते हैं, डीकम्पोजर होते हैं। वो धीरे धीरे इनको मिट्टी में मिला देते हैं और ये क्या करती है, पोषक तत्व के रूप में उभर कर सामने आते हैं और फसलों के उत्पादन के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। अब देखें क्वेश्चन नंबर हम लोग आठ सौ छियानवे, मरुस्थल के जानवर ग्रीष्म ऋतु में लंबी निद्रा में चले जाते हैं, इसे क्या कहते हैं? तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर, ग्रीष्म निष्क्रियता, इंग्लिश में आएस्टिवेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? आएस्टिवेशन भी कहते हैं इसको। इसमें क्या होता है, देखिए डिस्क्रिप्शन को समझ लें। मरुस्थल के जानवर ग्रीष्म ऋतु में लंबी निद्रा में चले जाते हैं, इसे एस्टिवेशन कहते हैं, ग्रीष्म निष्क्रियता इसे कहते हैं। जाड़े के दिनों में शीत रक्ती प्राणी हाइबरनेशन, जिसे शीत निद्रा कहते हैं, वो शीत निद्रा में चले जाते हैं। एग्जाम्पल इसका आप समझना चाहो तो आप विभिन्न प्रकार के जानवर समझ लेते हो, स्पेशली आप भालू के बारे में पढ़ सकते हो और उसको जान सकते हैं। मैं अगली क्लास में इसके बारे में बताऊंगा। अब देखें क्वेश्चन नंबर आठ सौ सत्तानवे, हृदय की आच्छादी झिल्ली को क्या कहते हैं? इसका आंसर सी हो जाएगा, हृदय आवरण। हृदय की आच्छादी झिल्ली क्या कहते हैं? हृदय आवरण कहते हैं। इसे इंग्लिश में पेरिकार्डियम कहते हैं। क्या कहते हैं? पेरिकार्डियम इसको कहा जाता है। क्वेश्चन देखेंगे आठ सौ अट्ठानवे, लिपिड क्या है? इसका आंसर डी नंबर करेक्ट है, प्राकृतिक मूल की वसाएं। जब भी कहीं आप लिपिड शब्द पढ़ें तो आप समझ सकते हैं इसका संबंध सीधा फैट, वसा आदि से होगा। लिपिड मीन्स फैट और वसा ही होता है। तो प्राकृतिक मूल की वसाओं को क्या कहा जाता है? लिपिड कहते हैं। अब देखें क्वेश्चन नंबर आठ सौ निन्यानवे, प्रकाश का अधिकतर अपवर्तन होता है। इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, स्वच्छ मंडल में। स्वच्छ मंडल में प्रकाश का अधिकतर अपवर्तन होता है। कोराइड काले रंग का होता है, ये आई लेंस के सामने होता है, तब इसे आइरिस या परितारिका कहा जाता है। आइरिस के मध्य में एक गैप होता है जिसे पुपिल या पुतली कहते हैं। पुतली के सारे प्रकाश नेत्र लेंस में होता है। तो हम किसके माध्यम से देखते हैं? पुतली के माध्यम से देख पाते हैं। अब देखें क्वेश्चन नंबर हम लोग नौ सौ, अनिषेक, इसको क्या बोलते हैं? अनिषेचक फलन से आशय फल के विकास से। जो अनिषेचक फलन होता है उसका मतलब क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर, निषेचन के बिना। निषेचक फल होता तो अर्थात क्या हो जाता, जिसमें निषेचन हो रहा है।
आ जुड़ गया तो इसका मतलब क्या है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई निषेचन या फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा है। और निषेचक फल क्या होता है? जिनमें निषेचन की क्रिया होती वह निषेचक फल के अंतर्गत आते हैं, और जिनमें निषेचन की क्रिया नहीं होती वो अनिषेचक फल के अंतर्गत आते हैं। अब इस क्वेश्चन का हम डिस्क्रिप्शन को देखेंगे। वैसे फल जो बिना निषेचन के बनते अनिषेचक फल कहते हैं। दोस्तों यह सीरीज यहीं पर कंप्लीट होती। उम्मीद है यह सीरीज आपको पसंद आई होगी। इसी तरीके की ज़बरदस्त और गजब सीरीज आपको कंटिन्यू मिलती रहेंगी। आपको करना क्या है, इस क्लास को अधिक से अधिक लाइक करना, शेयर करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।